दोस्तों, आमतौर पर पैसों को लेकर लोग ये सोचते हैं कि पैसे से ही पैसा बनता है, पैसा पैसे को खींचता है, पैसा नहीं तो अमीर नहीं, पैसा बनाने के लिए पैसा होना बहुत ज़रूरी है। इस तरह की मानसिकता हम में ज़्यादातर लोगों की होती है और इस मानसिकता का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि अगर हम कुछ करना चाहते हैं तो ये जो सोच है, ये जो मानसिकता है, वो हमें रोकती है कि हमारे पास पैसे इनफ नहीं है, पर्याप्त पैसे नहीं है, जब पैसे होंगे तब हम काम शुरू करेंगे। और पैसे कब होंगे इसके दो तरीके हो सकते हैं, या तो हम अपनी खुद की बचत से पैसे इकट्ठा करें या फिर हम लोन ले, उधार ले और अपना काम शुरू करें। तो यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि दोनों ही तरह से अगर यहाँ पे हम मान लीजिएगा अपने खुद के पैसे से कुछ करना चाहते हैं, चाहे वो बिजनेस हो या इन्वेस्टमेंट हो, तो भी वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। यानी कि ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि जब हमारे पास ज़्यादा पैसे हो जाएंगे तो पैसे से पैसे बनने लगेंगे, पैसा पैसे को खींचने लगेगा, हम और अमीर हो जाएंगे और पैसे से सब कुछ हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि ये जो मूल मान्यता है पैसों को लेकर कि पैसे से ही पैसा बनता है, ये अपने आप में अधूरा सच है। और असली सच तो ये है कि पैसा तभी पैसे को खींच पाता है और पैसे से पैसे तभी बन पाते हैं जब आपके पास मनी माइंडसेट होता है, यानी कि आपके मन में जो मनी को लेकर जो ब्लूप्रिंट है वो सही होता है। आप पैसों को ठीक ढंग से मैनेजमेंट करते हैं, ठीक ढंग से निवेश करते हैं, आप रिस्क को समझते हैं और उसके अकॉर्डिंग ही काम करते हैं, चाहे बिजनेस हो इन्वेस्टिंग हो, तो ही आप पैसे से पैसे बना पाते हैं। अदरवाइज अगर आप इस बेसिक रूल को इग्नोर करते हैं और अपने मनी माइंडसेट के ऊपर काम नहीं करते हैं, आप पैसे को ठीक ढंग से मैनेज नहीं करते हैं, रिस्क को ठीक ढंग से नहीं समझते हैं, कैलकुलेट नहीं करते हैं, और अगर आप इस तरह से पैसों को लेकर गलतियां करते हैं तो चाहे आपके पास जितने भी पैसे हो आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं और आप पैसे से पैसे नहीं बना पाएंगे। और ऐसे आपको हजारों लाखों एग्जाम्पल मिल जाएंगे जहां पे आप देख सकते हैं कि लोग जिनके पास बहुत सारा पैसा था, बहुत अच्छा बिजनेस भी था, सब कुछ अच्छा था, यानी कि पैसे की कोई कमी नहीं थी, बहुत पैसा था, इसके बावजूद से बाद में आप देखेंगे उनके बिजनेस फेल हो गए, वे दिवालिया हो गए, बैंकों से जो उन्होंने उधार लिया था वो डूब गए। और इसके सबसे बड़े लाइव एग्जाम्पल है विजय माल्या और नीरव मोदी। और इस तरह के और भी बहुत सारे केसेस हैं जहां पे आप देखेंगे कि उनके पास बहुत सारे पैसे थे, बट क्योंकि उनके मनी माइंडसेट में प्रॉब्लम थी और वे वहां पे चाहे वो जालसाजी हो, चाहे उनके दिमाग में जो भी चल रहा हो, बट कहीं ना कहीं उनके मनी माइंडसेट में जैसे ही प्रॉब्लम आई तो उनके बिजनेस ठप होने लगे। और ठीक ऐसा ही हर किसी के साथ हो सकता है, आपके साथ भी, मेरे साथ भी और दुनिया में किसी के साथ भी, कि अगर हमारा मनी माइंडसेट सही नहीं है, अगर हम पैसों को ठीक ढंग से संभालना नहीं सीख रहे हैं, संभाल नहीं रहे हैं, और यहाँ पे हम ये सोच रहे हैं कि जब हमारे पास ज़्यादा पैसे हो जाएंगे तो हम कोई अच्छा बिजनेस या कुछ अच्छा कर लेंगे, तो ऐसा होना पॉसिबल नहीं है। पैसे से पैसे तभी बन सकते हैं जब हमारा माइंडसेट सही हो, जब हमारा मनी ब्लूप्रिंट सही हो, तभी ये जो फॉर्मूला है वो काम करता है और हम पैसे से और पैसा बना पाते हैं। अदरवाइज अगर हमारा माइंडसेट सही नहीं है, अगर हम पैसे को ठीक ढंग से नहीं संभाल रहे हैं, अगर हम बिजनेस के रिस्क को नहीं समझ पा रहे हैं और ऐसे में अगर हम पैसे से पैसे बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो हमारे साथ भी प्रॉब्लम हो सकती है और हम भी इस ट्रैप में फंस सकते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली और सीखने वाली बात यह है कि आपको इस सच्चाई को समझना होगा कि ये अपने आप में आधा सच है कि पैसे बनाने के लिए आपके पास पैसे होना ज़रूरी नहीं है। जी हाँ, कई बार आप देखते हैं कि जिनके पास आज से कुछ सालों पहले तक कुछ भी पैसा नहीं था वो आज बहुत अच्छा बिजनेस कर रहे हैं और लाइफ में काफी आगे बढ़ चुके हैं। और दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि जिनके पास बहुत सारा पैसा था वो आज कंगाल हो चुके हैं। और ऐसे एग्जाम्पल आपको अपने आसपास मिल जाएंगे और इसके लाइव एग्जाम्पल, बड़े एग्जाम्पल भी मिल जाएंगे, जैसे कि नीरव मोदी और विजय माल्या या इस तरह के और भी दूसरे केसेस। और जिनके पास कुछ नहीं था उनके पास आज बहुत कुछ है। ऐसे लोगों के एग्जाम्पल अगर आप ध्यान से देखें तो ऐसे भी केसेस हैं जैसे कि मार्क जुकरबर्ग या फिर इलोन मस्क, जिनके पास आज से 15-20 साल पहले बहुत ही कम वेल्थ था और आज वे दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक हैं। तो सिंपली इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये सब बताना चाहता हूँ कि आपको इस सच्चाई को समझना होगा कि ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि पैसे आपके पास रहेंगे तभी आप पैसे बना पाएंगे। जब तक कि आपके पास Money mindset पहले से नहीं है, जब तक कि आपके पास जो पैसा है उसे आप ठीक ढंग से नहीं संभाल पा रहे हैं, जब तक आपके पास जो कुछ भी है उसे आप ठीक ढंग से मैनेज नहीं कर रहे हैं, तो आपके पास अगर ज्यादा पैसे आते भी हैं तो आपके लिए जो प्रॉब्लम है वो इजी नहीं रहने वाली है और आप हो सकता है कि पैसे से पैसे ना बना पाए जब तक कि आप अपने Money mindset के ऊपर काम नहीं करते हैं तब तक। तो मनी ब्लूप्रिंट, Money mindset ये होना जरूरी है ताकि आप पैसों को ठीक ढंग से मैनेज करते हुए आगे बढ़ सकें, तभी आप पैसे से पैसे बना सकते हैं। ध्यान दीजिए कि आपके पास अगर बेसिक Money mindset रहता है तो आप अगर पैसे आपके पास नहीं है तो भी आप अपने पास पैसे खींच सकते हैं। तो Money mindset ही पैसे को खींचता है, Money mindset से ही पैसे बनते हैं। ये कंप्लीट सच है और ये सिर्फ आधा सच है, सिर्फ पैसे से ही पैसे बनते हैं। तो I hope कि आपको इसका जो वीडियो का लेसन है जरूर पसंद आया होगा। आपका इस वीडियो के बारे में जो विचार हो आप कमेंट करके बता सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करिए। अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।